जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने आईओएस के डिजिटल स्क्रीन की लॉन्चिंग। मुंगेर लोकसभा के दो विधानसभा में पंद्रह जगहों पर आईओएस के डिजिटल स्क्रीन लगाया जाएगा। लोकसभा आम निर्वाचन 2024 को लेकर मतदान प्रतिशत बढ़ाने, मतदाताओं में मतदान हेतु जागरूकता फैलाने आदि कार्यक्रमों का आयोजन जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह जिलाधिकारी अवनीश कुमार सिंह के नेतृत्व में लगातार स्वीप गतिविधि के तहत कराया जा रहा है। इसी परिप्रेक्ष्य में मंगलवार को स्वीप गतिविधि के तहत समाहरणालय में जिला निर्वाचन पदाधिकारी द्वारा KIOSK के डिजिटल स्क्रीन की लॉन्चिंग की गई। इस अवसर पर स्वीप आइकॉन श्रीजा सेन गुप्ता, स्वीप के नोडल पदाधिकारी सहित अन्य उपस्थित थे। जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने बताया कि मतदाताओं में मतदान की महत्ता तथा मतदान करने के लिए स्वीप गतिविधि के तहत जिले भर में लगातार विभिन्न प्रकार के जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। विगत लोकसभा निर्वाचन में जिन जिन क्षेत्रों अथवा बूथों पर कम मतदान हुए थे, वहां मतदान प्रतिशत बढ़ाने को लेकर जिला स्तर से लेकर प्रखंड स्तर तक के पदाधिकारियों द्वारा लगातार भ्रमण कर जागरूकता कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। आज इसी के तहत KIOSK के डिजिटल स्क्रीन की लॉन्चिंग की गई है, जिसके माध्यम से आमजन अथवा मतदाताओं को मतदान के प्रति जागरूक करने का कार्य किया जाएगा। रेलवे, बैंकों आदि ऐसे स्थलों पर जहां लोगों का आवागमन अधिक से अधिक होता है, उन स्थलों को चिन्हित कर कम से कम दस स्थानों पर KIOSK के डिजिटल स्क्रीन लगाने की व्यवस्था की जा रही है। उन्होंने बताया कि इस स्क्रीन के माध्यम से भारत निर्वाचन आयोग द्वारा विभिन्न बिंदुओं की जानकारी दी गई है, जिसके माध्यम से आमजन को मतदान से संबंधित अन्य जानकारी भी प्राप्त होगी और उसके आधार पर मतदान के प्रतिशत की भी बढ़ने की संभावना बनेगी। उन्होंने कहा कि मतदान प्रतिशत बढ़ाने के लिए जिस तरह से जागरूकता कार्यक्रम अथवा अन्य प्रयास किए जा रहे हैं, उससे इस बार के लोकसभा आम निर्वाचन में निश्चित तौर पर मतदान प्रतिशत बढ़ने की संभावना है।
के द्वारा विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम मुंगेर जिला में किए जा रहे हैं। फील्ड के विभिन्न ढेर सारी एक्टिविटीज़ की जा रही हैं। बूथों पर पदाधिकारियों का भ्रमण हो रहा है। जहाँ जहाँ पूर्व के चुनावों में कम मतदान हुआ था, वहाँ के प्रतिशत को बढ़ाने के लिए सभी प्रयास किए जा रहे हैं। और अब हम लोगों का प्रयास है कि जो इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे बैंक्स हो गए, रेलवे के प्रतिष्ठान हो गए, जहाँ पर बहुत अधिक मात्रा में लोग आते हैं, नियमित रूप से विभिन्न कार्यों के लिए आते हैं, तो वहाँ पर हम लोगों ने निर्णय लिया है कि हम लोग KIOSK स्थापित करेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। और इस KIOSK में जितने भी भारत निर्वाचन आयोग के द्वारा विभिन्न प्रकार के स्टेप्स लिए गए हैं, इनोवेशन हैं, उनको प्रदर्शित किया गया है। लोग उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और सुविधापूर्वक अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर एक समाहरणालय में हम लोगों ने उद्घाटन किया है और इसी प्रकार के KIOSK हम लोग विभिन्न इंस्टीट्यूशंस में भी स्थापित करेंगे और लोगों को जागरूक करेंगे।
सर कितनी जगह लगाया जाएगा मुंगेर में अगर बात करें तो?
हम लोगों का प्रयास रहेगा कि लगभग दस जगहों पर हम लोग इसको अधिष्ठापित करें।